हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं आपका दोस्त आर के आपके लिए लेकर आया हूँ एक और new video, fully automatic biochemistry analyser. ये Erba की हमारे पास मशीन है E M three sixty, जिसमें आज हम आपको बताने वाले हैं कि मशीन में एंट्री को कैसे किया जाता है, कैसे मशीन रिजल्ट को चेक करती है, कैसे टेस्ट लगाती हैं और कैसे रिजल्ट आते हैं, ये हम आपको बताएंगे। सबसे पहले जान लेते हैं मशीन के बारे में। जैसा कि मैं आपको पिछली वीडियो में बता चुका हूँ मशीन को स्टार्ट कैसे करते हैं। ये हमारा मशीन स्टार्ट हुआ है। ये चार कंटेनर लगे हुए हैं, जिसमें एक फर्स्ट वाले में डिस्टिल वाटर, सेकंड वाले में क्लीनिंग सॉल्यूशन, तीसरे में bio hazard waste and fourth में इसमें वेस्ट। इसमें क्या करेंगे दोस्तों, सबसे पहले जब जब भी मशीन को ओपन करते हैं हम इन चारों डब्बों को सबसे पहले चेक करना है। हमारा वेस्ट खाली होना चाहिए, बायो हजार्ड को भी खाली होना चाहिए, क्लीनिंग सॉल्यूशन हमारा बना हुआ होना चाहिए। जैसे कि मैं पिछली वीडियो में आपको बता चुका हूँ कि टेन लीटर डिस्टिल वाटर में हमें सौ माइक्रोलीटर Erba ऑटोवॉश को मिक्स करके क्लीनिंग सॉल्यूशन तैयार करना है। ये हमारा डिस्टिल वाटर है। डिस्टिल वाटर को हमें मशीन को शुरू करने से पहले दोस्तों इसको फुल भरना है, ताकि हमारे जब भी टेस्ट लगाते हैं ताकि कोई उसमें दिक्कत ना आ सके। ये दोस्तों हमारी मशीन है। सबसे पहले देखते हैं कि एंट्री करते हैं हम। ये दोस्तों जैसे कि आप देख पा रहे हैं कंप्यूटर स्क्रीन है। सबसे ऊपर आपको पेशेंट एंट्री का ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा। पेशेंट एंट्री करें, एंट्री पर क्लिक करेंगे। एंट्री पर क्लिक करने के बाद आपको sample I D, sample I D डालेंगे पेशेंट की, जो भी आपकी आईडी होगी उसको टाइप टाइप करेंगे। सैंपल टाइप सीरम, प्लाज्मा, जो जिससे भी आप टेस्ट लगा रहे हैं उसको क्लिक करेंगे। हमने सीरम से लगा रहे हैं। Sample volume type normal, refer by doctor, area, age, patient name, height, address इत्यादि को हम फिल कर सकते हैं। अगर नहीं भी चाहें तो हम सिर्फ इसमें आईडी डाल के हम रेडी कर सकते हैं। पेशेंट की आईडी डालेंगे, आपको ये ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा। सबसे ग्रुप वन डालेंगे, पोजीशन, जिस पोजीशन में भी हम, ये आपकी सैंपल ट्रे है, जिस भी पोजीशन में आपको सैंपल आईडी डाली है उसी पोजीशन में यहाँ पर सैंपल रखे हैं, वही पोजीशन हम कंप्यूटर स्क्रीन पर फिट करें। ये दोस्तों हमने सैंपल नंबर पचासी है, पोजीशन हमने दो नंबर डाली है तो हम उसमें सैंपल को दो नंबर में डालेंगे। ये यहाँ पर आपको पोजीशन दिखाई दे रही होगी, हम इसमें दो नंबर में सैंपल को डालेंगे। सैंपल डालने के बाद दोस्तों ये रिजेंट चेक करेगी, लगभग वन से फाइव मिनट के प्रोसेस में ये पूरा रिजेंट चेक कर लेगी एंड जो भी ट्यूबिंग की वॉशिंग वगैरह है उसको अच्छे से प्रॉपर तरीके से करेगी। ये दोस्तों कंप्यूटर स्क्रीन है, आपको स्टेटस मॉनिटर दिखाई दे रहा होगा, रिपोर्ट्स दिखाई दे रही होगी, utility, shutdown, maintenance, Q C calibrator इत्यादि ये आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहा होगा। हमने सैंपल एंट्री करके सैंपल को रन करने के लिए डाल दिया है। ये देखिए मशीन, ये देखिए मशीन प्रोसेस में है। Automatic fully biochemistry analyser E M three sixty, ये Erba की मशीन है। ये रिजेंट को ऑटोमेटिक अपने आप लेती है एंड ये यहाँ पर सैंपल को अपने प्रोसेस के अनुसार सैंपल को सक करके आगे प्रोसेस करके जो भी रीडिंग आएगी हमें कंप्यूटर स्क्रीन पर दिखाई देगी। स्टेटस मॉनिटर पर चलेंगे। ये देखिए दोस्तों कंप्यूटर की स्क्रीन है। ये यहाँ पर जो भी टेस्ट लग जा रहा है ये आपको राइट साइड में दिखाई दे रहा होगा। S G P T, S G O T, alkaline phosphorus ये लगा चुकी है। जो जो भी लगा रही है ये आपको ऑटोमेटिक यहाँ पर स्क्रीन पर दिखाई देता रहेगा। ये आपको स्क्रीन दिखाई दे रही होगी। अगर ये आपको हरे कलर का दिखाई देगा तो टेस्ट कंप्लीट हो जाएगा। ये आसमानी कलर का है तो शेड्यूल, येलो कलर का है तो in process and red colour में अगर दिखाई देता है तो सैंपल पेंडिंग, यानी सैंपल में कोई दिक्कत है, क्लोट हो सकता है, कम हो सकता है। तो इसलिए ध्यान रखिए कि सैंपल को अच्छे से सेपरेट करके ही इसमें डालें। ये हमारा सैंपल प्रोसेस में है तो येलो कलर का आपको दिखाई दे रहा होगा। ये देखिए मशीन पूरा टेस्ट को लगा चुकी है। अभी आफ्टर एट मिनट के बाद ये आपको यहाँ पर नीचे राइट साइड में आपको दिखाई दे रहा होगा serial number, position, test, result, unit, flag, जो भी रीडिंग आएगी ये यहाँ पर शो करेगा। देखते हैं आफ्टर फिफ्टीन मिनट के बाद। ये देखिए दोस्तों जैसे जैसे रीडिंग आती जाएगी यहाँ पर राइट साइड में आपको दिखाई दे रहा होगा। ये देखिए दोस्तों ये राइट साइड में आपको रीडिंग दिखाई दे रही होगी। हमारा एस जी पी टी की रीडिंग आ चुकी है, एस जी ओ टी की आ चुकी है। जो भी हमारा फ्लैग आएगा, हाई होगी तो हाई, लो होगा तो एल बना हुआ आएगा। ये यहाँ पर इंडिकेट आपको करता रहेगा। ये देखिए दोस्तों हमारी सारी रीडिंग आ चुकी है। जो लो है उसके आगे एल बना हुआ है, जो हाई है उसके आगे एच बना हुआ है। ये देखिए जैसा कि मैंने आपको बताया था कि कंप्लीट होने पर ये आपको हरे कलर का आपको शो करेगा। ये देखिए आपको शो हो रहा है। पूरी रिपोर्ट देखने के लिए, प्रिंट करने के लिए रिपोर्ट्स एफ नाइन को क्लिक करेंगे। ये रिपोर्ट्स पर क्लिक करने के बाद आपको ऐसा फॉर्मेट दिखाई देगा। ये सबसे पहले येलो कलर का देगा दिखाई दे रहा होगा आपको, patient report, result reprint, रिजल्ट रीप्रिंट पर हम क्लिक करेंगे। रिजल्ट रीप्रिंट पर हम क्लिक करने के बाद हमें शो करना है। शो करने के बाद ये देखिए हमारे पूरे पेशेंट की रीडिंग आ चुकी है। ये आपको राइट साइड में दिखाई दे रहा होगा प्रिंट, प्रिंट का ऑप्शन क्लिक करेंगे। ये हमारा आपको, मैंने जैसे कि आपको बता चुका हूँ कि प्रिंटर अटैच है, वहाँ पे प्रिंट आपको इस रिपोर्ट का पूरा प्रिंट आपको अवेलेबल हो जाएगा। ये देखिए प्रिंट पर क्लिक करने के बाद आपको ऐसा फॉर्मेट दिखाई देगा, इसको हम प्रिंट कर सकते हैं। I hope कि आपको समझ आया होगा। अब मैं और आपको इसके बारे में बता देता हूँ। सबसे ऊपर ऑप्शन दिखाई दिया है आपको पेशेंट एंट्री का। पेशेंट एंट्री मैं आपको बता चुका हूँ। नीचे आएंगे, टेस्ट पैरामीटर्स पर क्लिक करते हैं। टेस्ट पैरामीटर पर क्लिक करने के बाद ऐसा फॉर्मेट दिखाई देगा। जो भी आपको न्यू टेस्ट ऐड करना है इसमें, इससे हम यहाँ पर ऐड कर सकते हैं। थर्ड ऑप्शन है प्रोफाइल। जो भी हमें प्रोफाइल तैयार करनी है यहाँ से हम तैयार कर सकते हैं। Fourth number Q C calibration, status monitor, reports, master, utility, service, maintenance, setting. और नीचे आपको ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा शट डाउन का। मशीन को शट डाउन करना है, शट डाउन पर क्लिक करेंगे, ओके आएगा। ओके को क्लिक करके हम इस पर मशीन को बंद कर सकते हैं। ये मैंने स्टेटस मॉनिटर पर क्लिक किया। स्टेटस मॉनिटर पर आपको ऐसा फॉर्मेट दिखाई देगा जो कि सैंपल ट्रे आपको दिखाई दे रही होगी। रिजेंट ट्रे पर चलते हैं। रिजेंट ट्रे पर क्लिक करके देखिए दोस्तों, आपको जो भी रिजेंट इसमें फीड हुआ है वो आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहा होगा। किस टेस्ट में कितने टेस्ट लग सकते हैं वो आपको सब स्क्रीन पर दिखाई दे सकता है। अगर कोई भी न्यू रिजेंट को ऐड करना है तो हम सैंपल ट्रे का ढक्कन को ओपन करके हम उसमें कोई भी रिजेंट को ऐड कर सकते हैं। फिर नीचे आपको वॉल्यूम स्कैन दिखाई दे रहा होगा, इसको हम वॉल्यूम न्यू रिजेंट को हम इसमें ऐड करके हम वॉल्यूम को स्कैन करा देंगे। तो आपको इस स्टेटस बार में आपको जो भी रिजेंट आपने डाला है सो हो जाएगा। ये देखिए आप देख पा रहे हैं uric acid R two fourteen test, uric acid R one forty four test हम इसमें लगा सकते हैं। जो भी आपको इंडिकेट होगा इसमें हम आपको न्यू टेस्ट को ऐड कर देना है। ये देखिए दोस्तों बारकोड स्कैन, ये जो भी हमारी वाइल के बारकोड है वो सब यहाँ पर अवेलेबल आपको दिखाई दे रहे हैं। ये हम रिपोर्ट्स पर गए हैं। रिपोर्ट्स पर क्लिक करने के बाद हमें अगर पिछला रिपोर्ट देखना है तो आपको ये फ्रॉम डेट चेंज करके यहाँ से ये आपको यहाँ से डेट चेंज करके हम पिछला रिपोर्ट भी चेक कर सकते हैं।
जैसा कि आप देख पा रहे हैं रिजल्ट रीप्रिंट पर गए हम, लास्ट बैच जो भी हमने लास्ट बैच को रन किया है वो ये सारे रिजल्ट आपको शो कर देगा। अगर हमें पूरे दिन का ब्यौरा देखना है तो नीचे डेट वाइज आपको क्लिक करके इसको शो कर सकते हैं। जैसा कि हम देखते हैं कि आज हमने कितने टेस्ट लगाए हैं तो हम उसका ब्यौरा देखते हैं। डेट वाइज पर क्लिक करेंगे एंड शो करेंगे। शो करने के बाद देखते हैं कि हमारा एक नंबर से लेके लास्ट तक ये यहाँ पर चौरासी सैंपल हमने रन किए हैं, ये सारा रिजल्ट आपको यहाँ पर शो हो जाएगा। I hope कि आपको समझ में आया होगा। ठीक है दोस्तों, हेलो, नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलते हैं। अगर वीडियो पसंद आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें एंड शेयर करें। जिस मेरे यूट्यूब चैनल का नाम है Rohit M L T. ऐसे ही एक और न्यू वीडियो आपके सामने मैं जल्द लेकर आऊँगा। धन्यवाद।